अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है सबकी? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। आज आप लोगों के लिए मैं बना रही हूँ beef nihari और बहुत मज़े की रेसिपी है, बहुत सिंपल रेसिपी है, तो ट्राई करें। आप लोगों ने इसी तरह सारे स्टेप फॉलो करते हुए निहारी बनानी है।
ये मेरा पहला स्टेप है, तो आप लोग भी इसी तरीके से फॉलो करिएगा। उसमें मैंने डालना है दो टेबल स्पून से थ्री टेबल स्पून सौंफ, ये धनिया है थ्री टेबल स्पून, ये एक अदरक का टुकड़ा है और दो बादियान के फूल हैं। तो इस पानी में हमने क्या क्या डालना है, सबसे पहले डालना है ये वॉश हुआ हुआ अदरक है, ये डाल देना है एक टुकड़ा, ठीक है। थ्री टेबल स्पून हमने सौंफ डाल देनी है, ठीक है। और जी धनिया डाल देना है थ्री टेबल स्पून और दो अदद बादियान के फूल डाल देना है। इसको हमने कुक करना है। तो जी अब दूसरा सॉस पैन ले लेना है, उसमें हम लोगों ने क्या करना है, फाइव टेबल स्पून ऑफ आटा, ये पाँच टेबल स्पून है आटे के, ठीक है, ये इसमें चले जाएगा। और ये बेसन है, ये भी फाइव टेबल स्पून है, ठीक है। तो इसको हमने करना है भूनना है, इसको भूनते हैं।
यहाँ पर बेसन और आटे को मैं अच्छी तरीके से भून रही हूँ, लो फ्लेम में भूनना है और अच्छी सी एक खुशबू आ जाए और अच्छा इसका कच्चापन दूर हो जाए, इतना भूनना है। तो अच्छी तरीके से इसको भूनते हैं। अब जो है हमने निहारी का मसाला बनाना है, उसकी तरफ चलते हैं।
यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि निहारी मसाले में मैंने क्या-क्या ऐड करना है और इसको पीसना है, तो आप भी इसी तरीके से करिएगा। मैं आपको बता देती हूँ सारे इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पे तेज़पात के पत्ते हैं, दो अदद लौंग है, इलायची है, बड़ी इलायची है, छोटी इलायची हरी वाली है, बादियान के दो फूल हैं, लौंग है और दस बारह जो है काली मिर्च हैं, चार पांच लौंग हैं, ठीक है। यहाँ पे जायफल है, दालचीनी है, सौंफ है वन टेबल स्पून, दालचीनी के दो चार टुकड़े हैं, छोटे थे इस वजह से ऐसे ले लिए हैं। ये दो टेबल स्पून जो है मेरे पास लाल मिर्चों का पाउडर है, हाफ टेबल स्पून इसमें यानी कि वन टीस्पून आपने हल्दी ले लेनी है, वन टेबल स्पून नमक है, नमक अपने हिसाब से यूज़ कर लीजिएगा, ज़ीरा है वन टेबल स्पून और जी यहाँ पे जो है लाल मिर्चें हैं देगी वाली, वो है वन टीस्पून, ठीक है। मिर्चें आप लोग अपने कम बढ़ती कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये है अदरक का पाउडर, मेरे पास सौंठ जो थी वो ख़त्म हो चुकी थी तो मेरे पास ये अदरक का पाउडर था, मैंने ये ऐड कर देना है और इसको अच्छी तरीके से पाउडर फॉर्म में लेके आ जाना है। पहले गरम मसाले को सारा पीस लेंगे हम लोग, फिर उसके बाद जो है पाउडर वाली चीज़ों को पीस के आराम से हमारा निहारी होममेड घर का मसाला बन जाएगा। आप लोग इसको जार में भी डाल के रख सकते हैं उसमें।
बेसन और आटा जो मैंने भुना था वो अच्छे से ठंडा हो चुका है, इसको ज़रूर ठंडा करिएगा। उसके बाद इसको जो है पानी में ऐड करके जो है इसका मिक्सचर तैयार करिएगा। तो इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ आराम से कि मेरा मिक्सचर जो है पतला सा तैयार हो जाए और बेसन और आटा जब मैं निहारी में डालूँ एकदम से जो है ना लम्स ना बन जाएँ। तो इसी तरीके से मेरी निहारी के स्टेप फॉलो करिएगा, आप लोगों की निहारी बहुत ज़्यादा मज़े की बनेगी। ये मेरी वैसे amii की Recipe है, मुझे अपनी अम्मी के हाथ की बहुत अच्छी लगती है निहारी, तो मैं उन्हीं की Recipe से काफ़ी सारी चीज़ें बनाती हूँ। ये निहारी भी उन्हीं की Recipe है और आप लोग भी इसी तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, फिर मुझे बताइएगा कि आप लोग की निहारी में क्या चेंजेस मिले आप लोगों को। बहरहाल जी इस तरीके से आप लोगों ने अच्छी तरह फेंट के रख देना है ताकि जितना भी पानी सोक होना हो आटे में वो आराम से सोक हो जाएगा और अच्छा सा एक फ्लफ़ी सा आटा जो है ऑलरेडी पी चुका होगा तो मिक्सचर तैयार हो जाएगा।
चीज़ें हो चुकी थी सेट, मैंने बेसन का मिक्सचर इस तरीके से घोल के रख दिया था। ये डेढ़ किलो के करीब मेरे पास गोश्त है निहारी का, बोंग का, और जी ये प्याज है, अदरक लहसुन है, हड्डियाँ हैं कुछ, और ये जी निहारी मसाला है। तो जी शुरू करते हैं फिर।
तो यहाँ पे ऑयल में सबसे पहले हमने गोश्त डालना है और इसके साथ साथ जो है इसको भूनना है। अच्छा, मेरा वही अगेन आप लोगों से कहना है कि गोश्त को बहुत अच्छी तरीके से अगर आप भून लेना तो उससे क्या होता है, आपका जो भी आप लोग जो भी डिश बना रहे होते हो बहुत अच्छी बनती है। तो आप लोग देखें कि मैंने कितना भूनना है, मैं एटलीस्ट मैंने इसको आधे घंटे से भी ज़्यादा जो है ना सिर्फ इसको जो है इसी तरीके से भूनते रही हूँ। इसमें मैंने हड्डियाँ भी ऐड कर दी हैं और आराम से मेरा कलर चेंज हो चुका था, पानी बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। फिर मैंने इसमें ये अपनी जो प्याज थी, मैंने ये दो अदद प्याज ली थी, वो मैंने इसमें ऐड कर देनी है। और प्याज को डालने के बाद भी मैंने इतना भुना था कि प्याज उसमें ही जो है ना घुल चुकी थी, प्याज दिख भी नहीं रही थी। एटलीस्ट एटलीस्ट आधे घंटे मैंने इसको इसी तरीके से भूना था। तो आप लोग भी इसी तरीके से इसको करिएगा, आपकी निहारी बहुत अच्छी बनेगी। और जिस जिसको मेरी Recipe चाहिए थी निहारी की, आप इसमें मटन में भी बना सकते हो और मैं बीफ में बना रही हूँ तो आप इसमें मटन में भी बना सकते हो। और पीसेस जो है ना गोश्त के आप लोगों ने इसी तरीके से लेना है बड़े-बड़े, तो उसका टेस्ट ज़रा अलग होता है, छोटे पीसेस का टेस्ट अलग होता है, ठीक है। तो इसको भूनते हैं। यहाँ पे देखें अच्छी तरीके से प्याज भी घुल चुकी थी, बिल्कुल प्याज दिख नहीं रही थी। अब मैंने इसमें टू टेबल स्पून यही वाला जो है लहसुन अदरक डाला है। लहसुन अदरक ज़्यादा जाएगा इसमें क्योंकि उसका जो है उसी का जो है ग्रेवी बनेगी और जो है बड़ा अच्छा सा खुशबू आएगी लहसुन अदरक की। अब इसको मैंने फिर से दस मिनट भूनना है अच्छी तरीके से। आप देखें गोश्त कितना माशाल्लाह प्यारा सा भुन चुका है। तो इसको भूनते हैं लहसुन अदरक इसी तरीके से डाल के।
गोश्त बहुत अच्छी तरीके से आप खुद देखो भुन चुका है। एटलीस्ट चालीस मिनट मुझे इस तरीके से हो गए थे प्याज और अदरक लहसुन के साथ डाल के गोश्त में। अब मैंने ये जो निहारी मसाला घर पे बनाया था इसी में जो है मैंने ये पानी डाल दिया है ताकि मसाला एकदम से जो है ना चिपके ना और सब जगह अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो मसाला इसी तरीके से ऐड करिएगा ताकि जल्दी से ना जले ना और फिर आपको पानी ना डालना पड़े। आराम से इस तरीके से मिक्स करके रख दे मसाला पानी के साथ, आराम से फिर सब बोटियों में लग जाता है। तो मैंने फिर इसको भूनना है एटलीस्ट एटलीस्ट दस से पंद्रह मिनट अब मसाले के साथ भूनना है। तो ये भूनते हैं। तो जी यहाँ पे मेरा निहारी का जो मसाला था वो जा चुका था और बहुत अच्छा से खुशबू आ रही थी और मसाला बहुत अच्छी तरीके से भुन चुका था। एटलीस्ट पंद्रह से बीस मिनट मैंने इसको इसी तरीके से मसाले में भूना था। उसके बाद मैंने क्या करना है, ये जो घोल तैयार किया था आटा और बेसन का वो ऐड कर देना है। ये जो खाने वाला जो हम हांडी वाला चमचा चला रहे हैं, ये मैंने तीन तीन टेबल स्पून करके सारा घोल ऐड कर देना है दो से तीन बारी में। साथ साथ इसमें पानी जो गया था वो सौंफ और अदरक का और जो धनिया का पानी हम लोगों ने तैयार किया था वो ऐड कर देना है। सादा पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि ये ही रेसिपी की जो है ना एक ट्रिक है जो मेरी अम्मी बनाती हैं, उसी तरीके से मैं भी निहारी बनाती हूँ। तो टेस्ट आप लोग भी बना के देखिएगा कितना चेंज आएगा।
अब मैंने इसमें सौंफ और धनिए का पानी डाला था, उसके बाद दोबारा आटे का गोल डाला है। इसी तरीके से ये मेरा दूसरा टाइम था कि मैं ये इसको मिक्सचर को ऐड कर रही हूँ और फिर मैंने इसको चलाना है अच्छी तरीके से ताकि कोई भी आटे का लम्स ना आए और दोबारा से इसको ढक के रख देना है। ठीक है, तो ये करते हैं, दोबारा से इसको कवर करके रख देते हैं लो फ्लेम में।
इसी तरीके से फाइव फाइव टेबल स्पून करके सारा जो है घोल बिल्कुल जा चुका था। बिल्कुल सही रेसिपी मेरी थी कि मैंने फाइव टेबल स्पून आटा लेना है, फाइव टेबल स्पून जो है बेसन का लेना है। इस तरीके से मैंने थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया था दो से तीन बार और लो फ्लेम में रख दिया था कवर करके, थोड़ा सा पानी डाल के यही बेसन और धनिया का, तो आराम से आपकी रेसिपी भी बहुत मज़े की बनेगी निहारी की।
अब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ इतना कि मेरा गोश्त आराम से गल जाए और इसको हल्की फ्लेम में रख दूँगी। मैंने तीन से चार घंटे के लिए बहुत लो फ्लेम में दम वाली आंच पे पकाई थी निहारी। तो इसके बाद मैंने इसको ढक के रख देना है और चेक करते रहना है कि गोश्त कितना गल चुका है। बस
देखें माशाल्लाह मेरी निहारी इस टाइम बिल्कुल तैयार थी। बस मैंने और स्लो फ्लेम कर दी थी ताकि मेरा जो निहारी का रोगन है वो ऊपर आ जाए। और माशाल्लाह से इसमें कोई मैंने भगाड़ नहीं लगाई, आप चाहें तो लगा सकते हैं एक्स्ट्रा ऑयल के लिए।
बहुत इजी रेसिपी है और बहुत मज़े की बनती है। इस तरीके से निहारी थोड़े से जो है स्टेप अलग हैं और इसी तरीके से आप लोग फॉलो करिएगा, मुझे फ़ीडबैक बताइएगा और दुआओं में याद रखिएगा अपनी। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।